जय हिंद दोस्तों, तो आइए दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं इंग्लिश का पेपर, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में मिलेगा, वही पेपर है ये, ठीक है। और कैसा पेपर रहता है, क्या रहता है, नहीं रहता है, तो आप लोगों को डरना नहीं है, सारा चीज अभी हम आपको क्लियर करके बताएंगे, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इंग्लिश में फेल कर जाएंगे, ये कर जाएंगे, तो नहीं। वैसे तो बिना पढ़े हुए लोग इंग्लिश पास कर जाता है, लेकिन अगर आप पढ़े हैं फिर भी आपको डर लग रहा है तो आपके अंदर का डर आज से बाहर कैसे। चलिए, ये आपके सामने पेपर है इंग्लिश का, देख लीजिए। जानते हैं कि तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा, टोटल सौ मार्क्स का रहेगा इंग्लिश, ठीक है। और इस तरह से बनाना है। देखिए कुछ ऑब्जेक्टिव दिखा देते हैं आपको, इस तरह से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहता है, ठीक है, जिसमें से आपको भरना है, जो भी आंसर होगा ओएमआर में आपको सही ढंग से भर लेना है। ये सारा क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। और आगे ये सारा ऑब्जेक्टिव तो है ही। और चलिए, अब बहुत आसान है, अगर आप लोग किताब में पढ़े हुए हैं इंग्लिश का अगर ऑब्जेक्टिव तो आप लोग मार दीजिएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। देखिए यही सब क्वेश्चन रहता है, ठीक, ये सारा क्वेश्चन है। और नीचे देखिए, अब देखिए यहां से नंबर कैसे लेना है। देखिए यहां पर दिया गया है क्या रीना को पुस्तक दी गई, यहां पर ट्रांसलेशन है, ठीक है, हिंदी टू इंग्लिश। देखिए यहां से आप आसानी से कितना नंबर लेंगे बताइए। एक नंबर ये हो गया, इसमें ऑप्शन में ट्रांसलेशन बना हुआ है, आपको चुन के मारना है। उसे कार्य पूरा करने दो, दो नंबर ऑप्शन है, जो भी आपका आंसर होगा उसमें लगा दीजिए। एक गिलास पानी लाओ, ये छोटा छोटा ट्रांसलेशन है हिंदी का, हिंदी टू इंग्लिश बना हुआ है, केवल आपको यहां पर टिक करना है, ठीक है। उसने क्या कहा, नीचे ऑप्शन है, ठीक है, देख लीजिए। इस तरह से आप लोग ट्रांसलेशन को बना ही लीजिएगा। नीचे चलिए दिखा देते हैं एक झलक और। देखिए यहां पर है, देख लीजिए नीचे यहां पर दिया गया है, नीचे यहां पर दिया हुआ है कि हमें सच सच बोलना चाहिए। देख लीजिए ये पेपर में रहेगा, इस तरह से ट्रांसलेशन आपके बोर्ड में पेपर में रहेगा। क्या मैं घर जा सकता हूं, नहीं, मैं तैरना जानती हूं, ये सारा चीज आपके बोर्ड पेपर में इसी तरह से रहेगा, ठीक है। और इसमें से आपको बनाना है। चलिए अब आगे देखिए यहां पर क्या है कि मेन चीज इसमें हम दिखाते हैं कि इसमें क्या-क्या आप लोगों को बनाना होगा। देखिए ये है चुनकर लिखने वाला, और आप जैसा कि देख सकते हैं कि <clears throat> यहां पर कितना नंबर का है देख लीजिए, दो दो चार दो छह एक सात नंबर, सात नंबर लेना है। अब कुछ करना नहीं है, केवल इसको सही ढंग से पढ़ लेना है। ऊपर में जितना भी है, यहाँ है कि read the following passage and answer the question that follow, इसको पढ़ना है और इसी में से आंसर लिखना है। और आंसर क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर, हु वाज अशोका, ठीक है, what did historian say about him, ये सारा चीज क्वेश्चन में ये है और ऊपर आपको मिल जाएगा, इसमें, इसमें से खोजकर आपको लिखना है, ठीक है। चलिए अब आगे दिखाते हैं। यहां से तो देख लीजिए कि सात नंबर आप आसानी से ले सकते हैं, ठीक। अब देखिए आगे, अब आगे क्या है, ट्रांसलेशन आपका हो ही गया, नहीं ट्रांसलेशन तो एकदम बना हुआ रहता है, आपको केवल उसमें से लिखना है। अब अगला जो है सो देखिए पैराग्राफ दिया है, हाँ, write a paragraph on any one the following about in 60 and 70 words में आपको लिखना है। कोविड नाइन्टीन के बारे में, इंपॉर्टेंस नेचर के बारे में, a great man of India के बारे में, all, all the glitters and not gold के बारे में, विलेज मार्केट के बारे में आपको 60 से 70 वर्ड में आपको सही ढंग से लिखना है, ठीक है। तो यहाँ से आपको मिलेगा 5 नंबर, ठीक है, नहीं तो सात पांच इतना, उम, पांच ये हो गया, 5 आपका हो गया ट्रांसलेशन, 10, और 10 और इधर कितना 9, 19 नंबर। नहीं ये अगर ये सब पूरा का पूरा जो एग्जैक्ट आता है वो हम बतला रहे हैं, ठीक है, 19 नंबर यहाँ से। और उसके बाद अगर क्वेश्चन बनाइएगा सही ढंग से तो आपको वहां पर नंबर मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो ये रहा आपके सामने इंग्लिश का पेपर और किस तरह से क्वेश्चन रहता है, क्या रहता है, हम तो दिखा ही दिए हैं। बाद बाकी आप लोग का तैयारी कैसा है, आप लोग सही ढंग से तैयारी करके जाइएगा और पूरा का पूरा बनाकर आइएगा। तो उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को इंग्लिश का पेपर समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, आने वाले सभी अपडेट आपको मिलता रहेगा। तो मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।